आज मैं आपके साथ थ्री येर प्लस बच्चों के लिए मैथ की एक्टिविटीज बुक का वीडियो शेयर कर रही हूं यह ड्रीमलेंड ब्रांड की एक्टिविटीज बुक से यह फाइब बुक का सेट आता है और मैंने उन बुक्स का रिव्यू वीडियो शेयर कर रखा है मैं उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दोंगी आप उस वीडियो को अगर देखना चाहते हैं तो उस लिंक के थूरू मेरे वीडियो को देख सकते हैं उस वीडियो में मैंने बोला था कि मैं वन वाई वन करके आपके साथ सारी बुक्स का वीडियो श पर उसके बाद नंबर को पहचानना है जैसे कि 1, 2, 2 बटरफ्लाइं है तो इधर बच्चे को नंबर दिखाना है आपको समझाते हुए बच्चे को बोलना है कि 2 नंबर देखो और बच्चा इस तरह से आपका 2 नंबर देखेगा और फिर उस पे सरकल करेगा आपको इस टार् इसके कांट इंड राइट इसमें बच्चे को कांट करने है फिर उसके बाद लिखना है 1, 2, 3, 4 इस तरह से यह फ्रॉग कितने हैं 1, 2, 3 इसमें नंबर 3 लिखना है इस तरह से और झेकτά है feed the monkey count and write the number of fruit इसमें भी सेम इसी की तरह है fruit मरलब fruit count करने हैं और फिर इसमें लिखना है next है complete the sequence इसमें क्या है बच्चे को sequence को complete करना जैसे कि इसमें two candles है फिर three candles फिर four candles और यहां पर बच्चे को five candles बनानी है उसी तरह से इसमें four beads है इसमें five है तो next कितना आएगा number next आएगा six इस तरह से बच्चे को one flower two flower three flower यहां पर कितने flower बनाने है four flower इस तरह से यह है आप चाहें तो इसका screenshot लेकर print out निकलवा सकते हैं और बहुत ही अच्छी यह book है आप जरूर buy करिए अगर आप buy नहीं सकते हैं तो इसका screenshot लेकर आप print out भी निकलवा सकते हैं ओके नेक्स्ट है complete the drawing and count them draw a tail for is puppy बच्चे को ड्रो करनी है इस तरह से बच्चा टैल बनाएगा फिर उसमें फिर count करना है one two three इस तरह से यह से इसी तरह से बच्चे से करवाना है बहुत ही अच्छी activity book है आगे आगे आप जितना बढ़ोगे फिर आपको थोड़ा थोड़ा तफ भी होता जाएगा आगे अब इसमें क्या करना है color by number इसमें number दिया है one number को red color से color करना है जिसे कि यह column है one number का तो इसमें red color होगा and two two को blue से करना है तो यह वाला column blue से होगा and three three वाले को yellow से करना है four वाले को orange से करना है फिर repeat करना है बहुत ही अच्छी है यह and nest search find their nest for them इसमें बच्चे को nest search करना है three number का nest कौन सा होगा यह three इस तरह से one number का next कौन सा होगा ये वाला and two number का ये इस तरह से आपको अपने बच्चे को सिखाना है बहुत अच्छी book है next है circle the same number इसमें बच्चे को number पेचानना है फिर उसके बाद आपको इस पे circle करवाना है बच्चे ने इधर number पेचाना फिर आपको इधर से number दिखवाना ह आप क्या करिएगा जैसे बच्चा confuse होता है इतने सदेर साई number देखकर बच्चा confuse होता है तो आप इस तरह से कोई book या copy रख लेना फिर बच्चे को बोलना बेटा ये क्या है seven number तो फिर इधर दिखाना है seven number पे circle बच्चा same देखेगा और बच्चा इस तरह से आपका circle क्योंकि एक साथ सब देखता है न बच्चे तो नहीं करता है आयू mostly ये करता है तो मैं आपको idea दे रही हूं ओकी next number है match the object with the number बच्चे को object count करने है one two three four four object अब इधर number देखना है फिर matching करने है इस तरह से ये भी बहुत अच्छी है अब इधर क्या है color the picture corresponding to the number at the beginning बच्चे को जैसे कि यहाँ पे one दिया है तो बच्चे को only one ही onlybracht three grabs को color करना यहाँ पे three day तो three case को color करना यहाँ पे two दिया है तो two को color करना है इस तरह से यह complete करना है बच्चे से okay next यह activity बहुत ही अच्छी activity है इसमें क्या है number sequence इसमें क्या करना है ज mensen eh six alleged इस युन दिया है two kanak the alle about three four N heads इस तरह से बच्चे को आपको सिखाना है फिर उसके बाद यह वाला आपको करवाना इसमें क्या है तो के बाद 3 इसकिप किया गया यहां पर क्या आएगा फूर फिर इस तरह से धीरे धीरे थोड़ा टफ है जब बच्चा थोड़ा मिच्यूर हो जाए उसको वन्टू आगा इसमें नहीं है बच्चा थो जवकित जबो है तो फिर आप इसमें अर tous आकवरान सो ici है इस वन्टू तो आ अल्वित बहें क्या आए जयां उ सुप हूं sigui इसमें यह किया ने किया है मेरे बेटरे भैटे ने 1222 23 इस तरह से से बच्चे को बना एक व्युका बरन जाय इसमें क्या करना है बच्चे को जैसे कि यहां पर one number दिया है one number जो dot है उसको red color से करना है जहां पर one dot होगा उसमें red color से color करना है फिर two dots पर blue color से three dot पर green color करना है and four पर yellow and six पर pink इस तरह से आपको अपने बच्चे से करवाना है नेक्ष्ट है write the number अब इसमें जैसे कि gift gift count करना है one two यहां पर number two लिखना है इस तरह से यह सेम है बच्चे को सारा cow count करके लिखनी है नेक्ष्ट है number sequence अब इसमें fill in the blanks space अब यहां पर देखिए four दिया है तो four के बाद क्या आता है बच्चे को आगे का turn बताना है four के बाद क्या आता है five five के बाद क्या आता है six and six के बाद क्या आता है seven seven के बाद क्या आता eight अभी हम इस पर कर नहीं रहे हैं क्योंकि यह मैं activity अपने बेटे से करवाँगी इसलिए मैं fill नहीं कर रही हूं आपको अपने बच्चे से इस तरह से यह करवाना है और next है painting with matching number जैसे कि यह paint box है and brush अब यह paint box पे five number है अब आपको five number का brush ढूणना है फिर उसके बाद matching करना है जैसे कि यह इस तरह से आपको अपने बच्चे से करवाना है नमबर वन का यह paint box है अब नमबर वन का brush ढूणना है बच्चे का interest आता है इस activity को करने में बच्चे को interest आता है आपको बस थोड़े से अपने efforts डालते हैं fun way में बच्चे से यह activity करवाने हैं ओके, now next है number pyramid fill in the missing number अब बच्चे को इसमें missing number लिखना है one के बाद क्या आता है two, three, four, five इस तरह से बच्चे को लिखना है six, seven, eight, nine, and ten ओके, इसमें more and less का concept बच्चे को समझाना है मैं थोड़ा fast में बताऊंगी क्योंकि वीडियो बहुत ही ज्यादा लंबा हो जाएगा अभी बहुत ज्यादा पेज हैं इस book में ओके, next है count the right जैसे कि यहाँ पे butterfly है तो बच्चे को देखना है इस graph में butterfly कितनी है one, two, three, four अब यहाँ पे इस तरह से बच्चे को लिखना है three, three कितने है one, two, three, four इस तरह से आपको अपने बच्चे से करवाना है next क्या है help miss kitty match the letter now इसमें देखो बच्चे को same letter से same letter को match करना है a से a को match करना है यह आयू नहीं किया है जो अभी easy है वो activity में आयू से करवाई है match the quantities इसमें बच्चे को same match करना है जैसे कि इसमें क्या है one, two, three, four, five अब इसमें देखना है बच्चे को five object को इसमें है जैसे कि इसमें one, two, three, four, five अब इसमें क्या इन्होंने किया है pattern अलग change कर दिया जिसमें बच्चे थोड़ा सा confuse होगा इस यह अच्छा है बहुत अच्छी activity है मुझे अच्छी लगी है okay next है count the number of picture and tick the correct option जैसे कि rabbit, four rabbit है अब आपको आपके बच्चे को count करना है four rabbit किसमें है और फिर बच्चे को correct tick लगाना है जैसे कि इसमें है आपके बच्चे को पहले starting सही count करना होगा one, two, three, four, five तो इसमें तो four है नहीं one, two, three, four आप इसमें बच्चा आपका tick करेगा इस तरह से आपको यह करवाना है okay match the quantities same way पीछले वाले की तरह है इसमें डॉगी देखे one, two, three, four अब इसमें देखना है four object इधर कहां पे दी है तो बच्चा इस तरह से देखेगा और one, two, three, four और इस तरह से matching करेगा okay इसमें क्या है my favorite pit अब इसमें number to number joint करना है यह तो easy होता है बच्चे के लिए यह भी अच्छा है इसमें बच्चे को आप counting सिखा सकते है okay now next है the place value house okay इसमें बच्चे को once और tens का concept क्लियर करना है जैसे कि once place value फिल करनी है देखिए अब यहां पर once में क्या आएगा zero और tens में क्या आएगा one इस तरह से next once में क्या आएगा eight and tens में क्या आएगा zero इस तरह से आपको अपने बच्चे से करवाना है okay अब देखिए थोड़ा सा आगे difficult करते जा रहे हैं अगर आपने notice किया होगा फिर क्या आता है what's come between अब बच्चे को between का करना होगा जैसे कि यहां पर one दिया है यहां पर three दिया है तो यहां पर कितना number आएगा two इस तरह से बच्चे को two dot बनाने okay same फिर इसी तरह से यह आपको करवाना है बच्चे से between का concept यह दिया है okay next दिया है laser then draw the correct number as indicates बच्चे को dots को count करना है dinosaur पर कितने dots है one two three four five six seven eight okay उसमें से four less करने है तो इस तरह से four cut करवाना है बच्चे से one two three four यह cut हो गया यह cut हो गया इस तरह से बच्चे से आपको बच्चे को इस तरह से सिखाना है बच्चे को फिर count करने है देखे बटा अब कितने बच्चे one two three four इस तरह से बच्चे को four dots से यहां पर count करना है कई तरीके आपको अगर आपको कोई और तरीके से बच्चे को सिखाना है तो आप अपने तरीके से सिखा सकते हो मैं आयू को इस तरह से less than का concept किलियर करती हूँ ओके इस तरह से same यही है tick the one with the most number of flower अब इसमें देखना है बच्चे को सबसे ज़्यादा flower किसमें है इसमें कितने है one two three four और इसमें कितने है one two three four five इसमें कितने है one two three four five six बच्चे को बताना है सबसे ज़्यादा किसमें तो six यहाँ पर number six लिखना है इस तरह से फिर उसी तरह से apple करना है apple कितने है और इसमें aquarium का करना है ठीक है आप screenshot ले सकते हैं आप print out इसका निकलवा के अपने बच्चे से activity करवा सकते हैं ओके next है using number color four spot on each card color करना है four four जो dot दिये हैं इसमें जो dot दिये हैं उनमें इसे four color करना है बच्चे को यह activity करने में interest आता है okay tick the tick the set of number three इसमें देखना है three कौन-कौन सा है और उस पर टिक करना है जिसे कि three apple है and three lines लाइन्स है लाइन्स है इस तरह से अब इसमें क्या है color color two spot on each of these इसमें two spot पे color करना है okay अब इसमें next देखिए इधर क्या दिया है complete the birthday preparation how old are you draw the same number of candle on your birthday cake आपके बच्चे की age क्या है उसके according आपको बच्चे से candle बनवानी है जैसे कि आई हो मेरा बेटर three year old है तो फिर मैंने three year old candles लगाई है इस तरह से इसमें draw three more balloon अब यहाँ पे बच्चे को balloon बनाना है three more balloon बनाना है अब इसमें four more मतलब four और cap बनानी है यह भी अच्छी है अच्छी activities इस books में दी है मुझे यह activity books बहुत ज़्यादा पसंद है how अब इसमें देखो कौन सा concept आ गया how many left how many accounts there the together आपके बच्चे को इस तरह से आपको counting करवानी है accounts कितने है one, two, three, four, five यहाँ पे बच्चे को five number लिखना है how many fell कितने गिर गए one, two, two number how many are left on the branch अब कितने ब्रांच पे बच्चे को इस तरह से बच्चे को एक्टिविटी करवानी है how many left same concept है इसमें भी वही चीज है कितने पेरेट हैं और कितने गिर गए हैं वही same concept इधर भी दिया गया है यह कितने mango हैं two, two गिर गए हैं और कितने बच्चे हैं six balloon पकड़ रखे थे और उसमें four balloon fly मतलम उड़ गए और उसके बाद उसके हैंड में कितने balloon बच्चे हैं इस तरह से आपको अपने बच्चे से करवाना है ओके यह देखिए यह best activity है मेरे लिए क्योंकि इसमें बच्चे की brand boosting activity होती है अब इसमें क्या है इसमें numbers उपे हुए है बच्चे को find करना है find out करना है जैसे कि यह one दिया है अब इस पे color करना है यह three दिया है बच्चे को color करवाना है three पहले पहचानेगा फिर उस पे फिर आपको color करवाना है बच्चे से interesting है यह activity यह two number दिया है यह 5 नमबर दिया है इसी तरह से यह 4 नमबर दिया है यह 1 नमबर दिया है इस तरह से बच्चे को यह activity करवानी है इससे बच्चे की brand boosting होती है इसमें क्या करना वही पिछली की तरह है यह activity जैसे कि यहां पर 2 दिया है तो 3 को skip करना यहां पर क्या आएगा 4 अब 4 के बाद 5 को skip करना यहां पर क्या आया 6 6 के बाद 7 को skip करना यहां पर क्या आया 8 8 के बाद आपको 9 skip करना है यहां पर क्या आएगा 10 इस तरह से यह आपको बच्चे को concept के लिए करना है सेम यह इधर भी दिया है ओके ये देखे बेक काउंटिंग बच्चे को बेक काउंटिंग करने में डिफिकल्टी होती है ये आप इस तरह से बच्चे को बेक काउंटिंग सिखा सकते हैं ओके जैसे कि 10, 9 ओके असेंडिंग काउंटिंग इसमें क्या करना है पहले तो बच्चे को यह काउंटिंग करके यहां पर नंबर लिखना है जैसे कि ascending order का concept बच्चे को clear करना ascending मतलब छोटे से बड़ा जाना है तो सबसे छोटा नंबर क्या है 4 उसके बास उससे बड़ा कौन सा है 7 फिर 8 इस तरह से ascending order करना है आपके बच्चे को ओके ये देखें बहुत ही अच्छी एक्टिविटी है beginner than and smaller than इसमें क्या करना है बच्चे को color the all star with number beginner than 10 10 in blue number and smaller than 10 in yellow मतलब कि जो 10 से बड़े नंबर है उनको blue color से करना है जो 10 से छोटे नंबर है उनको yellow color से करना है इसमें बच्चे को ये concept किलियर करना है बच्चे को interest आता है इसको करने में जैसे कि 10 से बड़ा नंबर 11 है तो इसको blue color से करना है और ये 14 blue color से होगा 12 blue color से होगा एंड बस इतने नंबर blue color से होगा और उसके बाद ये सारे small number मतलब 10 से छोटे नंबर है तो इनको yellow से करना है बच्चे को ओके ओके नेक्स्ट steady tails ये जो पटाखा है इसकी tails पे 10 स्टार है और जो missing star है वो आपको ड्रॉ करने है जैसे कि यहां पे 10 स्टार होने चाहिए तो बच्चे को 10 स्टार बनाने है ओके इस तरह से इस प्रतेक tails पे 10 स्टार बनाने है ओके नंबर इंडिकेटर इसमें क्या करना है color two balloons अच्छा इसमें two balloons को color करना है five balloons को color करना है इसमें and seven balloons को color करना है अब color का इंडिकेटर दिया गया है इसमें red color से करना है इसमें green color से करना है इसमें blue color से करना है फिर दिया है the same number join the marbles pouch यह pouches दिये है join the marble pouches with the same number of marbles जैसे कि इस pouch में three balls है three marbles है तो यहाँ पर बच्चे को देखना है three marbles किसमे है and joint करना है next इसमें four है तो यहाँ पर four marbles देखना है joint करना है okay इधर देखिए दिया है shapes count count the shapes in each of the screen which screen has the most number of shapes circle it इसमें क्या करना है बच्चे को screen में जैसे shapes दी है उनको count करना है जैसे कि यह triangle कितने है one two three four five six seven eight तो यहाँ पर इस तरह से circle करना है इसमें number देख दियें और उस पर जो correct number है उस पर circle करना है जैसे कि इधर heart कितने दियें one two three four five six seven eight nine ten तो इस तरह से इस पर ten पर circle करना है यह भी बहुत अच्छी है okay space ride antrish yatra let the spaceship connect one planet to the other in sequence of the number इसमें क्या है एक antrish से दूसरे antrish को जोड़ना है जैसे कि इस से one one से two two से three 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 से four four से five five से six six से seven seven से eight eight से nine इस तरह से करवाना है बच्चे को okay इधर how many side यह बहुत अच्छी है how many side does a triangle है मतलब कि triangle में कितनी side होती है जैसे कि three okay how many side does a rectangle है rectangle में कितनी shape होती है four इस तरह से और आप इसको और भी तरीके से करवा सकते हैं इसमें आपको sides कितने side हैं वह बच्चे को भी आप counting करवा सकते हैं आपने तरीके से भी इसको करवा सकते हैं from the biggest to smallest इसमें क्या है descending order है बड़े से छोटे करम जैसे कि सबसे पहले seven लिखना है फिर five लिखना है फिर four लिखना है फिर two लिखना है biggest से smallest की तरफ जाना है ओके count the number of cake in the plate इसमें count number करना है वजिसे की one तो यहां पर one two three three number one two three four five five number आप देखो one के बाद two skip किया गया है तो three है three के बाद five four skip five तो यहां पर five के बाद six skip करना है आपको और फिर यहां पर आएगा seven तो इस तरह से यह sequence को follow करना है okay which is the which is the biggest number यहां पर आपको सबसे बड़ा number लिखना है जैसे कि यहां पर सबसे बड़ा number है 40 तो यहां पर आपको 40 number लिखना है set the ships lying by giving it the color as indicate okay one number पर red color होगा two number पर yellow color होगा and three number पर green color होगा इसको बच्चे को color करवाना है आपको फिर count and write इसमें counting करना है फिर लिखना है इधर count and write how many finger are there on both the hand इसमें बच्चे को counting करना है finger की और फिर यहां पर count करके लिखना है ओके यह देखे बहुत ही अच्छी activity है can you figure out the number of butterflies right how many इसमें बच्चे को butterfly count करना है और फिर इस पर लिखना है इसमें brand boosting activity होगी ओके इधर दिया है it's matilda's birthday count and write total number of matilda's friend matilda's के कितने friend है उनको count करके लिखना है one two three four five six तो यहां पर इस तरह से six number लिखना है children wearing birthday cap okay one two three four five six six और फिर how many candle are there on the cake cake पर कितनी candle one two three four four and how many birthday present matilda's received matilda's को कितने gift मिले है one two three four five six okay इस तरह से आप बच्चे को birthday का कॉंसेप्ट भी किलियर कर सकते हैं इसके थ्रूप okay how many okay how many cows are in the set set में कितनी काउं है one तो यहां पर क्या लिखना है one how many horse are to be fed कितने गोडों को खाना खिलाना है one two three four यहां पर four how many chick suit the mother hand take care of मुर्गी मा को कितने चूजों की देखवाल करनी है यह इन चूजों की मा है इनको कितनी चूजों की देखवाल करनी है इस मा को one two three four five okay इस तरह से आपको अपने बच्चे को fun way में यह करवाना है okay इधर क्या दिया है how many goats are grassing in the field खेत में कितनी बकरियां चर रही है one two three four okay how many duckling are laying up for the swimming lesson तेरा की पार्ट के लिए कितनी बतकें कतार में है okay यह दो तो तेर रही है अब कतार में कितनी खड़ी है one two three four इस तरह से आपको अपने बच्चे से एक्टिविटी करवानी है okay यह best activities हैं आप screenshot लेकर इसको print out निकलवा लें और हाँ अभी करवाएंगे और अपने बच्चे से daily basis पे यह activities करवाईए okay यहाँ पे वही concept है बच्चे को number one से two जाना है two से three three से four इस तरह से यह complete करना है okay now next how many फिर से यह how many का concept आया है अब मैं जल्दी जल्दी बताऊंगे क्योंकि वीडियो बहुत ही ज्यादा लंबा हो रहा है how many जैसे की lotus कितने हैं तो यहाँ पर से बच्चे को count करना है one two यहाँ पे इस तरह से यह पूरा complete करवाना है okay next finding the number way इसमें क्या करना है यह number दिये है अब उसी की through रास्ते से जाना इस monkey को find करना है okay अपन इस तरह से hint दी हुई है इस तरह से ही monkey को यह okay monkey को okay इधर देखिए join the number in right order number को joint करना है one से two two से three इस तरह से यह activity है और फिर यह क्या है what's come four जैसे what's come after four की बाद क्या आता है five seven की बाद क्या आता है six seven की बाद sorry seven की बाद क्या आता है eight इस तरह से what's come before nine से पहले क्या आता है eight और six से पहले क्या आता है five इस तरह से यह करवाना है more and less इसमें more and less का concept है पहले तो count करके लिखना है pen apple कितने है और and apple कितना है फिर इसमें more कौन more है and less करना है okay how many cranes are there in the picture कितनी cranes दी है one two three four five है how many are eating the fish कितनी फिस खाली है वो count करके इसमें how many question put up किये हैं वो करना है जैसे कि इसमें leg कितने है वो लिखना है two कितनी है five इस तरह से बच्चे से करवाना है अच्छी activity book है ओके इसमें day of the week का concept है इसमें बच्चे को day of week का concept क्लियर करना होगा ओके इसमें क्या करना है count करके लिखना है और end list number पर tick करना है ओके and last write the number of dots in the box and tick the highest number ओके इसमें जैसे कि मटर है मटर में कितनी bits हैं one two three four four इस तरह से four इसमें कितनी bits है one two three four five six आयू ने ये किया है देखो गलत किया है खुद से किया है one two three four इस तरह से इसमें four है अब इसमें highest number पर tick करना है जैसे कि six सबसे बड़ा नमर ओके everyone इस books में जितनी भी activities थी वो मैंने आपके साथ share कर दी हैं आपको अगर ये सारी activities पसंद आई है and मेरा वीडियो आपको पसंद आया है तो please आप मेरे वीडियो को like कीजे and मेरे चैनल को subscribe कीजे thank you thank you very much thanks for watching